Hello मेरे प्यारे बच्चो, how are you all? I hope you all are fit fine and very happy at your home. So, my dear lovely babies, we were learning about the good habits. याद है, हमने good habits के chapter number 2 के 5 videos देख लिये हैं. 5 videos में हमने क्या किया? Well, हमने chapter का explanation देखा, जिसमें हमने good habits के बारे में पढ़ा, फिर हमने should और should not का use देखा, right? कि हमको क्या करना चाहिए और क्या करना नहीं चाहिए. फिर हमने word power के बारे में पढ़ा, जहाँ पर हमने similar spellings या फिर similar sound वाले words को देखे थे. ठीक? उसके बाद word power के बाद हम पहुँचे grammar in use में, जहाँ पर हमने do not को don't, does not को doesn't, और should not को shouldn't के तर पे पढ़ा. है ना, हमने ये short cuts सीखे थे. फिर ये करने के बाद हमने क्या किया? हमने और भी grammar सीखी. हमने देखा कि कैसे sentence बनाने है, कैसे words को match करना है. फिर हमने always or never के बारे में पढ़ा, कि भई, क्या हमको हमेशा करना चाहिए और क्या हमको कभी नहीं करना चाहिए? आज हम सीखने वाले हैं, let's के बारे में. लेट्स मीन्स लेट अस. लेट्स कब यूज करते हैं हम? या लेट अस कब यूज करते हैं हम? इसका अर्थ होता है, चलो हम, चलो करते हैं, ऐसा कुछ. जैसे कि, let's sing, चलो गाते हैं, let's eat, चलो खाते हैं, let's play, चलो खेलते हैं, let's study, चलो पढ़ते हैं, या फिर, let's discuss about the use of let's. चलो, let's का use करने के बारे में हम discuss करते हैं, तो शुरू करें, rewrite each sentence with let's, हमको हर एक sentence को let's का use करते हुए लिखना है, कैसे लिखना है? we should dance, we should dance, को उन्होंने कैसे change किया? we should की जगब पर let's लिखा, बाकी का पैसा का पैसा, we should dance means, हमें dance करना चाहिए, होता है ना, जब आप लोग game खेलते हो, तो किसी बच्चे को idea आता है, हमको ball खेलना चाहिए, फिर एक बचा कहते हैं, चलो चलो हम ball खेलेंगे, या फिर चल dance, चलो dance करते हैं, next is, we should not shout, हमें हला नहीं करना चाहिए, या हमें चिलाना नहीं चाहिए, let's not shout, चलो हम नहीं चिलाते हैं, next is, we should drink milk, हमें दूद पीना चाहिए, इसको हम कैसे change करेंगे? we और should की जगह पर हम लिखेंगे, let's drink milk, drink milk, okay, फिर क्या है, we should not cut trees, हमें पेड नहीं काटने चाहिए, we should not cut trees, हमें पेड नहीं काटना चाहिए, तो उसको हम क्या करेंगे? let's not cut trees, चलो हम पेडों को नहीं काटते, we should go home now, हमें अभी घर जाना चाहिए, let's go home now, चलो, अभी घर चलते हैं, see, wasn't that easy, बहुत ईजी था न, हमने let's या let us का यूज़ करना सीखा, अब हम चलते हैं आगे, page number 17 यहाँ पर end होता है, और हम चलते हैं, page number 19 पर, yes, हमने page number 18 skip किया है, क्योंकि वो हम live class में पढ़ेंगे, listen please, सुनिए, क्या सुनना है, देखते हैं, initial consonant sounds, initial मतलब शुरुआत के, consonant means, याद हैं हमारे कौन कौन से consonants होते हैं, वो जो 21 consonants होते हैं न, हिंदी में कखा गखा वाले और इंग्लिश में, B, C, D वाले, जिसमें A, E, I, O, U नहीं आते हैं, उनके sounds के बारे में आज हम पढ़ने वाले, वेल, ये जो activity है, ये एक activity है, जिसको आपको ध्यान से सुनना है, और मेरे बाद आपको ये repeat भी करना है, जैसे कि सबसे पहला consonant है, B, सबसे पहला consonant, B, B, B से, B, Bag, Bad, Boat, सो हमने B से क्या सीखा, B से शुरूने वाले, Bag, Bat, Boat, आपने repeat किया न, good, हम next word सीखेंगे, C से शुरूने वाले, C का pronunciation क और स दोनों होता है, यहाँ पर हम क से पढ़ेंगे, क, Cat, Coat, Cock, Cat, Coat, Cock, Then the next is, D, D, Dog, Doll, Drum, F, F, Fan, Fat, Fish, G, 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 से दो प्रणून्सियेशन होते हैं, एक तो होता है, ज, और एक होता है, G, हम अभी, G के बारे में पढ़ेंगे, गोट, Girl, Gun, अब नेक्स्ट इस, H, H का प्रणून्सियेशन होता है, ह, ह से, Hat, Hand, Hand, ओके, Well, यह हमने सीखा, इन लेटर्स के प्रणून्सियेशन, नेक्स्ट हम देखते हैं, J, से, Jahr, जग, Jeep, नेक्स्ट इस, के, की, काइट, किंग, के, से, क, फिर, L, L, से, L, Lamb, Lion, Lock Well, यह जो spelling है L-A-M-B Lamb, B लेकिन इसमें B silent होता है इसलिए हम इसको सिर्फ Lamb पढ़ते हैं वैसे ही बहुत से लोग इसको Lion बोलते हैं It is not Lion, it is Lion क्या है यह? Lion और यह है Lock Then M, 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 Man Moon, Monkey Okay, next is N, Nut, Nose, Nest Next is P, P say P, Pear It is not Pear, it is Pear Pale Pen तो यहाँ पर हमने अभी जो consonants का pronunciation initial consonant sound सीखें उसी की तरह आपको बाकी बचे हुए consonants के भी words को pronounce करना है और practice करना है आपको यह figure out करना है कि जैसे की C के दो तरह के pronunciation होते हैं एक होता है स और एक होता है क वैसे ही जी के भी दो होते हैं ज और ग अभी हमने ग पढ़ा, C पे हमने क पढ़ा, वैसे यहाँ कौन कौन से letters हैं जिनके दो तरह के pronunciation होते हैं ओके, so this is an activity for you, आप इसको बहुत अच्छी तरह से complete करेंगे यहाँ पर इस video का part end होता है और साथ ही यह chapter भी यहाँ पर end होता है ओके my babies, have a wonderful day, bye bye, keep learning, keep practicing, enjoy